Welcome students on RISHABH IAS ACADEMY. आज के लेक्चर में हम जानेंगे अंतर्जात बल यानी Endogenetic forces और बहिर्जात बल यानी कि exogenetic फोर्स। ठीक है, तो अंतर्जात बल ये क्या होता है? पृथ्वी के आंतरिक भाग में उठने वाले बल को अंतर्जात बल कहा जाता है। इस बल से पृथ्वी में दो तरह के संचलन यानी मूवमेंट उत्पन्न होते हैं। एक तो होता है क्षैतिज संचलन यानी हॉरिजॉन्टल मूवमेंट, दूसरा होता है लंबवत संचलन यानी कि वर्टिकल मूवमेंट। इन संचलनों द्वारा भूतल पर अनेक विषमताओं का सूत्रपात होता है, यानी कि अनेकों विषमताएं भूतल पर उत्पन्न हो जाती हैं, जिस कारण भूतल पर तरह-तरह के उच्चावच रिलीफ जो होते हैं, यानी कि कहीं ऊंचा कहीं नीचा, उनका निर्माण एवं विकास होता है। ये तो आप जानते ही होंगे, उच्चावच में पर्वत, पठार, मैदान, भ्रंशन आदि। भूकंप तथा ज्वालामुखी की क्रियाएं भी अंतर्जात बल का ही परिचायक है। तो तीव्रता के आधार पर अंतर्जात बल को दो भागों में विभाजित किया जाता है, एक आकस्मिक संचलन, दूसरा पटल विरूपणी संचलन। ठीक है, तो अब हम इन्हें एक एक करके जानते हैं। आकस्मिक संचलन यानी कि सडन मूवमेंट और पटल विरूपणी संचलन यानी कि डायस्ट्रोफिक मूवमेंट। ठीक है, आकस्मिक संचलन, इससे उत्पन्न घटनाएं आकस्मिक होती हैं तथा अचानक ही इनके द्वारा भूतल के ऊपर तथा नीचे विनाशकारी परिवर्तन हो जाते हैं। आकस्मिक संचलन के प्रमुख कारण भूकंप तथा ज्वालामुखी क्रियाएं हैं। ज्वालामुखी के विस्फोट द्वारा अचानक भारी परिवर्तन हो जाते हैं। लावा का धरातल के नीचे सिल, डाइक, बैथोलिथ, लैकोलिथ, फैकोलिथ, लोपोलिथ आदि के रूप में प्रवेश हो जाता है और धरातल के ऊपर लावा के प्रवाह के कारण लावा पठार, लावा मैदान, विभिन्न प्रकार के शंकुओं आदि का निर्माण होता है। और भूकंप के कारण कुछ क्षणों के अंदर ही भूतल पर झील, सागर आदि का निर्माण हो जाता है। तो ये सब होते हैं सडन मूवमेंट के द्वारा। ठीक है, दूसरा जो है पटल विरूपणी संचलन, डायस्ट्रोफिक मूवमेंट। इसके अंतर्गत पृथ्वी के आंतरिक भागों से उत्पन्न होने वाली लंबवत यानी कि वर्टिकल तथा क्षैतिज यानी कि हॉरिजॉन्टल दोनों गतियों को सम्मिलित किया जाता है। पटल विरूपणी बल मंद गति से कार्य करता है। आकस्मिक संचलन तो तीव्रता से अचानक ही हो जाता है, लेकिन पटल विरूपणी संचलन जो होता है ये बहुत मंद गति से कार्य करता है तथा इनका जो प्रभाव है वो हजारों वर्ष बाद परिलक्षित होता है।
तथा बृहदाकार स्थल रूपों का निर्माण भी इनके, इसके द्वारा होता है। इनकी गति के आधार पर अब पटल विरूपणी संचलन को भी गति के आधार पर दो भागों में विभाजित किया जाता है। ठीक है, यानी कि अंतर्जात बल को पहले आकस्मिक संचलन और पटल विरूपणी संचलन दो भागों में बांटा, फिर पटल विरूपणी संचलन को दो भागों में बांटते हैं गति के आधार पर, लंबवत संचलन और क्षैतिज संचलन। लंबवत संचलन क्या है? इस तरह का संचलन दो प्रकार से होता है। ऊपरमुखी संचलन, अपवर्ड मूवमेंट। इस संचलन के कारण महाद्वीपों में दो तरह के उत्थान होते हैं। प्रथम वर्ग में महाद्वीपीय भाग या उनका कोई भाग अपनी समीपी सतह से ऊंचा उठ जाता है, ठीक है, इसे उत्थान या उभार कहते हैं। दूसरे वर्ग में महाद्वीप का तटीय भाग सागर तल से ऊपर उठ जाता है, इसे निर्गमन या इमरजेंस कहते हैं। और इसका दूसरा पार्ट है अधोमुखी संचलन, डाउनवर्ड मूवमेंट। इस संचलन के कारण महाद्वीपीय भाग में दो तरह के धसाव होते हैं। प्रथम भाग में स्थल का भाग स्थानीय या पारदेशिक रूप में अपनी समीपी सतह से नीचे धंस जाता है, इस क्रिया को अवतलन कहते हैं। दूसरे रूप में स्थलखंड सागर तल से नीचे चला जाता है, इस क्रिया को निमज्जन, सबमर्जेंस कहते हैं। अब क्षैतिज संचलन या पर्वतीय संचलन, तो पर्वत बल के अंतर्गत बल प्राय क्षैतिज रूप में कार्य करता है, अतः इसे क्षैतिज बल या स्पर्श रेखीय बल कहते हैं। यह बल दो रूपों में कार्य करता है। जब बल दो विपरीत दिशाओं में कार्य करता है तो उससे तनाव की स्थिति उत्पन्न हो जाती है, टेंशन, और इस तनाव मूलक बल, इसे तनाव मूलक बल कहते हैं। तनाव के कारण धरातल में भ्रंश यानी फॉल्ट, दरार यानी कि फ्रैक्चर तथा चटकने क्रैक्स पड़ जाते हैं। जब बल आमने सामने कार्य करता है तो संपीड़न होने लगता है, इससे इसे संपीड़नात्मक बल यानी कि कंप्रेशनल फोर्स कहते हैं। इससे धरातलीय चट्टानों में संबलन तथा बलन पड़ जाते हैं। तो अंतर्जात बल में रिफ्ट घाटी भी समझ लेते हैं। रिफ्ट वैली किसी स्थान पर जब दो सामान्य भ्रंश कई किलोमीटर की लंबाई में इस तरह पड़ते हैं कि उनके जो बीच का भाग होता है वो नीचे धंस जाता है और एक बेसिन या घाटी का निर्माण हो जाता है, तो इसे रिफ्ट घाटी या ग्रोवेन कहते हैं। ग्रोवेन तथा रिफ्ट घाटी में कोई अंतर नहीं होता। रिफ्ट घाटी का निर्माण उस समय भी होता है जब बीच का भाग स्थिर रहे और अगल-बगल वाले भाग ऊपर उठ जाएं। तो सामान्य रूप में जो ये घाटी होती है रिफ्ट घाटी, वो लंबी हुई तथा संकरी परंतु अत्यधिक गहरी होती है। रिफ्ट घाटी के कुछ उदाहरण देखें तो डेथ वैली मृत घाटी, एशिया का जो मृत सागर है डेड सी, भारत में नर्मदा नदी की घाटी भी रिफ्ट घाटी का एक उदाहरण बताया जाता है। तो ये क्वेश्चन आपका यूपीएससी में प्री में पूछा भी जा चुका है।
अब जो दूसरा है हमारा बहिर्जात बल, exogenetic force, इसे भी देख लेते हैं। यदि अंतर्जात बल भूतल पर असमानताएं तथा विषमताएं उपस्थित करते हैं तो बहिर्जात बल भूतल पर उत्पन्न इन विषमताओं को दूर करने का प्रयास करते हैं। इस तरह बहिर्जात बल समतल स्थापक बल होते हैं। यदि अंतर्जात बलों द्वारा भूतल पर विषमताओं का सर्जन अचानक हो जाता है तो वहीं बहिर्जात बलों को उन्हें दूर करने के लिए दीर्घकाल तक प्रयास करना पड़ता है। बहिर्जात बलों को भूपटल पर प्रमुख कार्य अनाच्छादन यानी कि डिनुडेशन होता है। अनाच्छादन के अंतर्गत अपक्षय तथा अपरदन की सम्मिलित क्रियाओं का अध्ययन किया जाता है। तो अपक्षय के अंतर्गत चट्टानों का विघटन तथा वियोजन उसी स्थान पर होता है, इसे विखंडित पदार्थ का परिवहन नहीं होता। ठीक है, अपक्षय में क्या होता है, चट्टान का विघटन तथा वियोजन यानी कि डिसइंटीग्रेशन और डिकम्पोजिशन उसी स्थान पर होता है और इस विखंडित परि पदार्थ का परिवहन नहीं होता, यानी कि वो उस स्थान से कहीं और गतिमान नहीं होता। अपक्षय के कार्य में ताप, वर्षा का जल, तुषार, वनस्पति, जंतु तथा मानव का हाथ रहता है। अपरदन के अंतर्गत चट्टानों के टूटने फूटने तथा कटने से लेकर उनके परिवहन को सम्मिलित किया जाता है। इस जैसे परिहिमानी, ग्लेशियर, नदी, पवन, भूमिगत जल तथा सागरीय लहरें अपरदन द्वारा चट्टानों को कुरेद कर उन्हें अपरदित करती रहती है। अपरदन से पदार्थ पदा, प्राप्त पदार्थों का परिवहन करके उनका यथास्थान निक्षेपण करती रहती है और इन क्रियाओं के दौरान विभिन्न प्रकार के स्थल रूपों का निर्माण, विकास तथा विनाश होता रहता है। तो आज हमने अंतर्जात बल और बहिर्जात बल यानी कि एंडोजेनेटिक और exogenetic force दोनों को समझा है। काफ़ी सही से मैंने आपको बताया है और अब चलते चलते आखिरी बार इसका रिवाइज कर लेते हैं। अंतर्जात बल, इसमें दो तरीके की इसे सब डिवीजन होता है, आकस्मिक बल और पटल विरूपणी बल। ठीक है, सडन मूवमेंट और डायस्ट्रोफिक मूवमेंट। तो आकस्मिक शक्ति तो अचानक से आपका कोई भी मतलब आकृति निर्मित कर देती है, वहीं पटल विरूपणी बल दीर्घकालिक शक्ति होती है। अब पटल विरूपणी बल को भी दो भागों में बांटा जाता है, लंबवत शक्ति और क्षैतिज शक्ति, वर्टिकल फोर्सेस और हॉरिजॉन्टल फोर्सेस। तो वर्टिकल फोर्सेस के उदाहरण है पठारों के निर्माण, महाद्वीपों का उत्थान। वहीं क्षैतिज शक्ति हॉरिजॉन्टल फोर्सेस का उदाहरण है मोड़दार मोड़दार पर्वतों के निर्माण। क्षैतिज शक्ति को भी हम दो भागों में बांट देते हैं, जिसमें तनाव, दरार, भ्रंशन और दूसरा है दबाव, जिससे बलन, संपीड़न पैदा होते हैं। वहीं बहिर्जात बल में आते हैं अपक्षय, भृत संचलन, अपरदन। अपक्षय भौतिक, रासायनिक, जैविक होता है। भृत संचलन वो होता है जिसमें चट्टानों की टूट फूट गुरुत्वाकर्षण बल के कारण होती है। ठीक है, बड़े मतलब किसी ऊंचाई पे कोई चट्टानों की टूट फूट होती है, गुरुत्वाकर्षण बल के कारण वो नीचे आता है। उसमें ये जल द्वारा या हवा द्वारा उसका परिवहन नहीं होता, बल्कि गुरुत्वाकर्षण बल के द्वारा होता है। और वहीं अपरदन, और अपरदन में नदी, पवन, हिमानी, सागरीय तरल, भूमिगत जल, ये सब अपनी भूमिका निभाते हैं। ठीक है, तो ये आपका मैंने रिवाइज भी करवा दिया है, अंतर्जात बल क्या होता है और बहिर्जात बल क्या होता है। तो अब मैं आपसे लेता हूँ इजाज़त, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you.